Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe Crochet. तो आज हम ये बनाएंगे सांता क्लॉज का फेस बनाएंगे। देखिए ये हम फेस बनाएंगे। देखिए दोनों अलग अलग है, एक बड़ा है और ये छोटा है। तो ये ड्रेस भी मैंने क्रिसमस स्पेशल बनाई है। तो इसके साथ हम इस तरह से भी रख सकते हैं। देखिए अगर ये सांता क्लॉज का फेस लगाना चाहे तो ये डोरी ना भी बनाए तो भी चलेगा। तो इस तरह से आप डेकोरेट के लिए दोनों साइड एक एक फेस इस तरह से रख दीजिए। और अगर आपका घेरा बड़ा है तो ये बड़ा वाला फेस रख दीजिए। तो मैंने दोनों फेस बनाना बताया है। तो इस वीडियो में हम ड्रेस नहीं बनाएंगे, तो इस वीडियो में हम ये सांता क्लॉज का फेस बनाएंगे। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। और एक पैटर्न और भी आप बना सकते हैं इसे। ये प्लेन रेड घेरा बना लीजिए। इसके बाद आप इस तरह से सांता क्लॉज का फेस जितना भी आ सके इतना थोड़े थोड़े गैप में रख करके आप इस तरह से रख सकते हैं, तो फिर ये ड्रेस बहुत अच्छी लगेगी। छोटी बनानी है तो ये वाला लगा दीजिए। तो चलो पहले हम छोटा वाला फेस बनाते हैं। तो इसके लिए हमने देखिए ये जो फेस में जो पहला कलर होता है वो स्किन कलर है और ये पीच कलर है। तो इनमें से आपके पास जो भी कोई कलर है वो आप यूज़ कर सकते हैं, इसलिए मैंने दोनों में अलग अलग यूज़ किया है। देखिए ये पीच कलर है और ये स्किन कलर है। तो आपके पास जो भी है वो आप फेस के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो पहले हम छोटा वाला बनाएंगे। तो इसके लिए हम पहले इस तरह से मैजिकल रिंग बना लेंगे। और इस फेस को बनाने के लिए हमने क्रोशिया लिया है चौदह नंबर का। तो अब हम इस तरह से देखिए थोड़ा सा ये धागा हम लंबा रखेंगे और फिर हम मैजिकल रिंग बनाएंगे। तो इस तरह से स्टार्ट कर देंगे और यहाँ पर हम एक, दो और तीन चेन बनाएंगे। और तीन चेन बनाने के बाद इसी मैजिकल रिंग में हम नौ बार डबल क्रोशा करेंगे। तो ये टोटल हमारे दस बार हो जाएंगे। देखिए डबल क्रोशा किसे कहते हैं, लूप लिया, होल में डाला, निकाला, दो में से एक किया, फिर से दो में से एक किया। तो इस तरह से हम डबल क्रोशा बनाते हैं। तो देखिए ये हमारे एक तीन की चेन को हम साथ में गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच हो गया। और अब ये छः, सात, आठ, नौ और ये दस। और दसवां जो डबल क्रोशा है वो हम पूरा कंप्लीट नहीं करेंगे। देखिए दो लूप हम क्रोशे में रहने देंगे और इसके बाद हम यहाँ से वाइट कलर स्टार्ट करेंगे। देखिए वाइट कलर में हमने नोट लगा दी इस तरह से। और फिर हम इस लूप को यहाँ से खींच लेंगे और इसके बाद अब हम यहाँ से फिर से इसी रिंग में क्रोशिया बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पर भी हम डबल क्रोशिया ही करेंगे। वाइट हम बारह बार करेंगे। ये दो बार हो गया, ये तीन बार, और ये जो हमने सारे धागे हैं हमारे, वो सारे धागे हम साथ में ही रखेंगे। जब हमारा ये पहला राउंड पूरा हो जाएगा इसके बाद हम सारे धागे काटेंगे। तो ये तीन हो गया। इस तरह से वाइट आप बारह बार बना लीजिए। तो देखिए हमने वाइट बारह बार बना लिया और स्किन कलर से दस बार। तो अब यह हमारे सारे धागे हैं, इसे हम किस तरह से करेंगे। देखिए पहले तो हम इसे हमारा ये जो मैजिकल रिंग है उसे टाइट कर लेंगे। तो देखिए ये वाला धागा खींच लेंगे इस तरह से, जितना हो सके इतना खींच लीजिए। तो ये हमारा हो गया सर्कल। और इसके बाद ये जो दोनों धागे हैं इसे हम काट लेंगे, यहीं से ही काट लेंगे, इसे नोट लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से हम ये दो धागे काट लेंगे, ये हमारे कट हो गए। इसके बाद इस धागे की हम यहाँ पर नोट लगा देंगे। ये हमने मैजिकल रिंग को टाइट कर लिया, इसके बाद हम नोट लगा देंगे वरना फिर से लूज हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने दो या तीन बार यहाँ पर इसकी नोट लगा देनी है पीछे की साइड, देखिए इस तरह से। और अब इस धागे को भी हम काट लेंगे। और अब हमें यहीं से ही वाइट यहाँ पर ये वाले हिस्से के ऊपर भी हमें वाइट करना है। देखिए यहाँ पर एक लाइन हमारी वाइट आएगी। तो यहाँ पर हम पहली चैन में डाल करके सिंगल क्रोशिया कर देंगे। हर एक चैन में हम सिंगल क्रोशिया बना देंगे। देखिए और इस तरह से आप पूरी चैन भी उठा सकते हैं और एक चैन हम पीछे छोड़ भी सकते हैं। देखिए एक लूप उठाना चाहे तो भी उठा सकते हैं। मैं इसमें एक ही लूप उठाऊंगी और इसमें हमने दोनों लूप उठा लिए हैं। तो आप जिस तरह से चाहे इस तरह से कर सकते हैं। देखिए मैं दोनों में अलग अलग इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको एक लूप लेंगे तो कैसा दिखेगा और दोनों साथ में लेंगे तो भी कैसा दिखेगा आपको पता चलेगा। देखिए एक लूप लेंगे तो यहाँ पर ये जो किनारी है वो आगे वाली चैन की एक जो रह जाएगी हमारी, ये एक जो लूप रह जाएगा हमारा वो यहाँ पर एक लाइन की तरह दिखेगा, तो ये फेस के ऊपर अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर हम हर एक चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया करते जाएंगे। और इसके बाद अब ये वाला जो हमारा वाइट था इसकी पहली चेन आ गई है, तो इसमें हम एक बार डालेंगे, इसमें दोनों लूप उठा लेंगे। इसमें एक बार डाल दिया और सिंगल क्रोशिया हो गया। फिर यहाँ पर एक, दो और तीन चेन बनाएंगे और इसी के दो लूप उठाएंगे। जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था इसी के दो लूप उठा करके यहाँ पर स्लिप स्टिच कर देंगे। देखिए स्लिप स्टिच करना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, लेकिन हमें स्लिप स्टिच से ही ज्वाइंट करना है। और अब हम फिर से आगे वाली चेन में सिंगल क्रोशिया करेंगे।
सिंगल क्रोशिया हो गया। फिर से तीन चेन लेंगे और फिर से इसी दो लूप के ऊपर हम स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। स्लिप स्टिच से जॉइंट कर दिया। फिर से आगे वाली चेन में हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर से तीन चेन लेनी है और फिर से इसी दो लूप को उठा करके स्लिप स्टिच कर देना है। तो इसी तरह से हम ये राउंड पूरा कंप्लीट करेंगे यहाँ तक। ये जो हमारा बारह डबल क्रोशे थे वाइट, इसका आखिरी वाला है, यहाँ तक इसी तरह का राउंड हमारा होगा। तो देखिए हमारा राउंड कंप्लीट हो गया है और इस पैटर्न को भी आप गिन सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और यहाँ पर क्रोशे के नीचे है बारह। तो ये हमारे बारह डबल क्रोशे थे तो पैटर्न भी हमारी बारह ही आनी चाहिए। और अब हमें एक चेन यहाँ पर लेकर के धागा काट लेना है। इस तरह से हम धागा काट लेंगे और इस धागे के भी पीछे हम इस तरह से नोट लगा देंगे। और अब हमें यहाँ पर रेड कलर स्टार्ट करना है। और ये जो वाइट हमारी चेन है वो भी हमारी यहाँ पर दस चेन होनी चाहिए, वो भी आप गिन लीजिए। तो यहाँ पर इसकी नोट लगा देंगे। तो देखिए अब हम यहाँ से रेड धागा स्टार्ट करेंगे, इस साइड से रेड धागा स्टार्ट करेंगे। देखिए इस वाली पहली चेन में डालेंगे और रेड में हमने नोट लगा ली है और यहाँ पर से हम एक और दो चेन लेंगे। इसके बाद हम इस फेस को पलट लेंगे। देखिए ये हमारी राइट साइड है, यहाँ पर हमने दो चेन बनाई है और अब हम इसको पलट लेंगे और यहाँ पर एक चेन हम छोड़ देंगे और दूसरी वाली में जा कर के सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक हो गया, एक दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः हमारे सिंगल क्रोशिया आएंगे। टोटल हमारे दस यहाँ पर चेन थी, हमारे पास टेन चेन है। तो यहाँ पर हमने एक में लिया, एक छोड़ दी, तो दो यहाँ पर यूज हो गए, एक यहाँ पर छोड़ देंगे और एक में हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से छः हमारे सिंगल क्रोशिया आ गए। तो टोटल मिला करके हमारी दस चेन यूज हो गई। तो यहाँ पर से अब हम इस तरह से लूप लेंगे और ये जो एक चेन बीच में छोड़ देंगे और लास्ट वाले में डाल करके हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पर हमने दो चेन बनाई, इसकी जगह यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाया। तो अब हम फिर से दो चेन लेंगे और इसको पलट लेंगे और यहाँ पर एक छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाली में डाल करके सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक हो गया, ये दो, तीन और ये चार। तो टोटल हमारे चार हो गए। देखिए चार हो गया। फिर से एक छोड़ देंगे और ये जो लास्ट वाला है इसके ऊपर हम फिर से हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे।
इस तरह से। और फिर से यहाँ पर दो चेन लेंगे और इसको पलट लेंगे। पहले छः लिए हमने सिंगल क्रोशिया, फिर चार लिए और अब हम दो बनाएंगे, एक छोड़ देंगे। देखिए ये वाली चेन तो हम छोड़ ही देंगे, लेकिन एक सिंगल क्रोशिया भी छोड़ देंगे। देखिए और एक छोड़ करके इसमें डाल करके हम एक बार बनाया हमने और ये दो बार बनाया, तो ये दो बार हो गया। और अब हम फिर से यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से हो गया। फिर से दो चेन लेंगे और फिर से यहाँ पर दो बार बनाएंगे, सॉरी सिंगल क्रोशिया बनाना है हमें। एक बार किया और फिर से दो बार किया, दो के ऊपर फिर से हम दो बार बनाएंगे और फिर से इसी जगह पर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से दो चेन लेंगे, फिर से पलट लेंगे और अब हमें एक ही बार बनाना है। देखिए एक छोड़ देंगे और यहाँ पर बीच में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से हम यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से एक चेन लेकर के यहाँ पर फिर से एक बार सिंगल क्रोशिया कर देंगे और अब हम एक चेन लेकर को धागा काट लेंगे। देखिए इस तरह से हो गया। और अब हमें यहाँ पर जो पम-पम है वो हमने पफ स्टिच जैसा बनाया है, तो इसको वाइट कलर से बनाएंगे। तो पहले तो हम इस धागे के पीछे नोट लगा देंगे। तो देखिए वाइट धागे में नोट लगा ली और यहाँ पर बीच में अपने हिसाब से आप बीच में डाल दीजिए और यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो और दो और तीन, और इसी जगह पर डाल करके हम पांच बार फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो हो गया, ये तीन, चार और ये पाँच। तीन की चेन को मिला करके टोटल हमारे पास छः आ गए। तो यहाँ पर से अब हम पहली चेन में डाल करके इस लूप को खींच लेंगे। तो ये पफ स्टिच हो गया हमारा। और अब हम एक चेन लेकर के धागा काट लेंगे और इस धागे की हम पीछे नोट लगा देंगे इसी पफ स्टिच के अंदर, देखिए यहाँ पर। और अब हमें इसका ये वाला हिस्सा बनाने के लिए रेड कलर में धागा थोड़ा सा नीचे से लंबा रखेंगे, फिर इसकी नोट लगाएंगे। और अब हमें यहाँ पर एक चेन बनानी है, एक चेन बना ली हमने और इसके बाद इसको थोड़ा सा लंबा खींचेंगे।
और फिर से इस तरह से करेंगे। एक बार फिर से खींचा, दो बार हो गया और ये तीसरी बार हो गया। तो ये तीन बार हमने इस तरह से पफ स्टिच बना लिया। अब हम एक साथ सारे धागे निकाल देंगे और फिर यहाँ पर एक चेन ले लेंगे और फिर से धागा लंबा रख करके काट लेंगे। तो यह हमारा एक पफ स्टिच हो गया, पफ स्टिच। तो देखिए अब हम इसको इन दोनों धागों को यहाँ से निकाल देंगे, इसके पीछे से क्रोशे को डालेंगे और यहाँ पर दोनों धागे एक साथ निकाल देंगे। फिर हम इसको एडजस्ट कर लेंगे, देखिए इस तरह से। और अब हम इस दोनों धागों को टाइट करके पीछे इसकी नोट लगा देंगे यहाँ पर। तो देखिए हम अब इसकी आंखें बनाएंगे। तो इसके लिए आपके पास ब्लैक कलर के मोती है तो भी चलेगा, अगर नहीं है तो आप धागे से भी कर सकते हैं। देखिए मैंने नीडल में ब्लैक कलर का धागा पिरो लिया है और अब हम यहाँ पर इस तरह से इसकी आंखें बना लेंगे। ऐसे करके एक, दो, तीन और चार, पांच बार हमने धागा घुमाया और इस तरह से नीडल को निकाल देंगे और ऐसे करके इसकी आंखें हो जाएगी। तो आप दूसरी साइड भी इसी तरह से कर लीजिए। देखिए ये हो गया और अब यहाँ पर धागा निकाल करके बना लीजिए। तो देखिए ये छोटा वाला फेस बन करके हमारा रेडी हो गया है और अब हम ये बड़ा वाला बनाएंगे। तो इसको साइड पर रख देते हैं और यहाँ पर हमने जो कलर यूज़ किया है वो ही मैं इसमें लूँगी। पीच कलर है हमारा वो। तो इसको हम इस तरह से मैजिकल रिंग बना लेंगे और इसमें भी हमने क्रोशिया चौदह नंबर का ही लिया है, फोर्टीन। तो अब हम इसको इस तरह से एक, दो और तीन, तीन हमने चेन बना ली और फिर यहाँ पर इसी रिंग के अंदर हमने डबल क्रोशा किया। तो हम टोटल छः बार बनाएंगे, एक हमारे तीन की चेन, पांच हमारे डबल क्रोशे, तो टोटल हमारे छः बार हो जाएंगे। देखिए ये चार हो गया, ये पाँच और ये छः, तो ये टोटल हमारा छः बार हो गया। और अब हम इसको टाइट कर लेंगे थोड़ा सा और अब हमें यहाँ पर एक, दो और तीन। और अगर आप इसको इस तरह से मैजिकल रिंग से नहीं स्टार्ट करना चाहते तो इस तरह से भी कर सकते हैं। देखिए मैं दोबारा बता देती हूँ। यहाँ पर हम इस तरह से चार चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच चेन बना लेंगे और यहाँ पर पहले वाली चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे और फिर एक दो और तीन और फिर हमने जो रिंग बनाई है इसके अंदर से हम फिर से पांच बार डबल क्रोशिया कर लेंगे। तो आप दोनों तरह से स्टार्ट कर सकते हैं, मैजिकल रिंग से भी स्टार्ट कर सकते हैं और इस तरह से रिंग बना करके भी स्टार्ट कर सकते हैं। चेन की रिंग बना लेंगे पहले, तो यहाँ पर हम पांच बार डबल क्रोशिया करेंगे और एक हमारे तीन की चेन, तो टोटल हमारे छः बार हो जाएंगे। तो ये पाँच हो गया और ये छः और अब हमें यहाँ पर फिर से तीन चेन लेनी है और इसको पलट लेना है और हर एक डबल क्रोशे के अंदर फिर से हम दो दो बार बनाएंगे। देखिए तीन चेन बनाई, इसी जगह पर डाल करके हमने फिर से डबल क्रोशिया बनाया, तो ये एक चेन में दो बार हो गए डबल क्रोशे। तो फिर से हम हर एक चेन में दो दो बार बनाएंगे तो हमारे बारह बार डबल क्रोशे हो जाएंगे। देखिए दो चार छः सात और ये आठ नौ दस और फिर आखिरी वाले के ऊपर भी हम दो बार बनाएंगे इस चेन में, ग्यारह और ये बारह। तो टोटल हमारे ये बारह बार डबल क्रोशे हो गए। और अब हमें इस धागे को यहाँ से काट लेना है, एक चेन लेकर के धागा काट लेंगे। तो देखिए इस धागे की हमने नोट लगा दी और अब हम यहीं से ही स्टार्ट करेंगे। देखिए ये हमारी, ये हमारा जो दूसरा राउंड है वो हमारा ये राइट साइड है, ये हमारा पीछे वाला है, तो इसको हम राइट साइड गिनेंगे और यहाँ पर से हम धागे को स्टार्ट कर देंगे। एक दो और तीन, तीन चेन बना ली हमने। इसके बाद अब हम यहाँ पर से जो पहले वाली हमारी चेन थी इसमें क्रोशे को डालेंगे और इसके साथ जॉइंट कर देंगे, तो ये हमारा यहीं से शुरू हो जाएगा धागा। और अब हम इसी में से फिर से हम टोटल नौ बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक हमारे तीन की चेन और ये हम नौ डबल क्रोशे बनाएंगे तो टोटल हमारे दस हो जाएंगे, टेन हो जाएंगे। ये चार हो गया, पाँच छः सात आठ नौ और ये दस।
तो टोटल हमारे दस डबल क्रोशे हो गए। देखिए, और ये जो एक्स्ट्रा धागा है इसे हम काट लेंगे या तो क्रोशिया से पीछे ले लेंगे। तो अब हमारा ये दस हो गया। तो यहाँ पर भी हम इसी तरह से करेंगे। देखिए, ये जो हमारा पहला डबल क्रोशिया था इसके साथ हम स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। और अब हमें फिर से यहाँ पर एक, दो और तीन चेन बनानी है। और तीन चेन बनाने के बाद फिर से हम इसको पलट लेंगे और यहाँ पर से हम इसके साथ जॉइंट कर देंगे। इसकी जो तीसरी वाली चेन है इसमें क्रोशिया डाल करके ऐसे इसके साथ जॉइंट कर देंगे। देखिए इस तरह से। तो ये दोनों हमारे आपस में जुड़ जाएंगे। और अब हमें यहाँ पर फिर से एक इस तरह से लूप लेना है और यहाँ पर ये जो हमारी पहली चेन दिखती है इसके अंदर क्रोशे को डालेंगे। सॉरी, चेन में नहीं डालेंगे। ये जो लूप है हमारा, देखिए ये दोनों डबल क्रोशे के बीच में एक हमारा स्किन कलर का है और बीच में ये वाइट है, तो बीच में जो लूप है इसमें हम क्रोशे को डालेंगे, चेन में नहीं डालेंगे। देखिए इस तरह से आगे के दो निकाल दिए, दो फंदे रहने देंगे। फिर से इसी में डालेंगे, फिर से आगे के दो निकाल दिए और फिर से लूप लिया, फिर से इसमें डालेंगे, आगे के दो निकाल दिए। तो टोटल हमारे क्रोशे में चार रहने चाहिए। तो ये चारों लूप को हम एक साथ निकाल देंगे और फिर यहाँ पर एक चेन ले लेंगे और फिर से एक वाइट छोड़ देंगे और दूसरे वाले वाइट के बीच में जो हमारा जगह होती है चेन में नहीं डालेंगे, इस तरह से इसके बीच में डालेंगे और फिर से इसी तरह से सेम बनाएंगे हम। पहले हमने बनाया था इसी तरह से। क्रोशिया में हमारे चार धागे हो जाए तो एक साथ निकाल देंगे और फिर से एक चेन लेंगे। अगर आपको ऐसा लगता है खिंचाव ज़्यादा आता है तो आप दो चेन भी ले सकते हैं। और फिर से हम इसी तरह से हर एक डबल क्रोशे के बीच में इसी तरह से बनाएंगे। देखिए इस तरह से। तो आप ये बना लीजिए। तो देखिए हमारा राउंड पूरा हो गया और ये पैटर्न भी हमारी दस आई है। ये जो हमने पफ स्टिच की तरह बनाया है वो हमारे दस बार बनी हुई है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। तो ये दस बनने के बाद अब हमारा ये राउंड यहाँ पर पूरा हो गया। तो इसमें हम पहले पहले ही हमारी तीन की चेन है, ये जो स्किन कलर की, इसमें डाल करके स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे। और अब हम इस राउंड को यहाँ से लेकर के यहाँ तक आएंगे। देखिए इसमें जिस तरह से है वैसे। तो यहाँ पर हम हर एक स्टिच के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो इसी तरह से हमारे हर एक चेन में सिंगल क्रोशिया। तो देखिए हमने यहाँ तक सिंगल क्रोशिया बना लिए और ये वाइट चेन हमारी पहले आ गई। तो यहाँ पर भी हम एक बार सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और यहाँ पर हम फिर से एक बार और सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इसी जगह पर, और यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे और इसी दो लूप के ऊपर हम स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। और फिर से अब हम यहाँ पर ये जो हमारे दोनों पफ स्टिच है इसके बीच में जो हमारे होल होते हैं इसमें हम फिर से इसी होल में बनाएंगे और इसके अंदर यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए आप थोड़ा सा छोटा रखना चाहते हैं तो सिंगल क्रोशिया बनाइए, अगर आप हाफ डबल क्रोशिया बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाती हूँ, एक बार किया, दो बार और ये तीन बार। एक ही लूप के बीच में हमने तीन बार बनाया और अब हम तीन चेन लेंगे और इसी के ऊपर हम स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। ये दोनों लूप उठा करके इसके अंदर स्लिप स्टिच कर देंगे और फिर से आगे के होल में डाल करके फिर से तीन बार हाफ डबल क्रोशे करेंगे। एक बार किया, ये दो बार और ये तीन बार। तो ये तीन बार हाफ डबल क्रोशे हो गए। इसके बाद फिर से यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और इसी के ऊपर हम दोनों धागे लेकर के जॉइंट कर देंगे स्लिप स्टिच से। तो इसी तरह से हर एक होल के बीच बीच में हम तीन तीन हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर ऊपर चेन लेकर के जॉइंट करते जाएंगे। तो देखिए हमारा राउंड पूरा हो गया और हमारी ये पैटर्न कितनी बार हुई है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। तो ये दस बार हमारी पैटर्न बन गई है और यहाँ पर हमने एंड तक बना लिया है, देखिए यहाँ तक। और अब हम इसको एक चेन लेकर के धागा काट लेंगे और पीछे इसकी नोट लगा देंगे। तो देखिए अब हमारा ये रेड वाला हिस्सा, तो इसके लिए हमने रेड में नोट लगा दी और यहाँ पर हम यहीं से ही स्टार्ट करेंगे। देखिए पहली वाली चेन में से ही, और पूरी चेन नहीं उठाएंगे, पीछे वाला एक ही लूप उठाएंगे। यहाँ पर से हम एक चेन लेकर के स्टार्ट कर देंगे और देखिए इस तरह से पीछे वाला एक ही लूप उठाएंगे और सिंगल क्रोशिया हर एक चेन में बनाएंगे। इस तरह से एक एक लूप उठाते जाएंगे और सिंगल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो यहाँ तक बना लीजिए।
तो देखिए यहाँ तक हमने सिंगल क्रोशिया बना लिया और हमारा कितनी बार आया, एक हमने शुरू किया था वहाँ पर चेन ली थी वो भी साथ में गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह। तो अब हम एक चेन लेकर के इसको पलट लेंगे और एक हम यहीं के इसी के नीचे नहीं बनाएंगे, नेक्स्ट वाले में डाल करके बनाएंगे। तो एक बार हो गया, ये दो बार, तीन बार, ये चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। अब हमारा ये नौ बार हो गया। फिर से एक चेन लेंगे, फिर से पलट लेंगे, इसी के नीचे नहीं बनाएंगे, यहाँ पर बनाएंगे। तो फिर से एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। फिर से एक कम हो गया और फिर से एक चेन लेकर के पलट लेंगे और फिर से यहाँ पर इसी के नीचे नहीं बनाएंगे, नेक्स्ट वाले में बनाएंगे। तो इसी तरह से हमारा एक एक करके कम हो जाएगा। और अगर आप छोटा बनाना चाहते हैं, ऊपर से भी ये कैप भी छोटा रखना चाहते हैं तो दोनों साइड एक एक कम कर सकते हैं। एक दो तीन चार पाँच, ये छः और ये सात। फिर से एक चेन लेंगे और फिर से यहाँ पर से एक छोड़ देंगे। तो इसी तरह से आप बनाते जाइए, एक एक कम होता जाएगा हमारा। तीन हो गया, चार, पाँच और छः। फिर से एक चेन लेंगे, फिर से पलट लेंगे, फिर से हमारा पाँच हो जाएगा। दो तीन चार और ये पाँच। फिर से एक चेन लेंगे, फिर से पलट लेंगे और अब हमारे चार हो जाएंगे। एक दो तीन और ये चार। फिर से एक चेन लेंगे और अब हमारे तीन हो जाएंगे। एक दो और ये तीन, और एक चेन लेंगे, अब हमारे दो हो जाएंगे। ये हो गए हमारे दो। तो अब आप चाहे तो एक और बना सकते हैं एक ही, और नहीं चाहते हैं तो यहाँ पर ही हम बीच में, इसके बीच में ये जो वाइट हम पफ बनाते हैं वो बना लेंगे। तो देखिए अब हम इसको ऊपर वाला जो ये वाइट हमारा पफ स्टिच है वो बनाएंगे। यहाँ पर बीच में अपने हिसाब से कहीं पर भी बना सकते हैं। तो इसमें मैंने यहाँ से स्टार्ट कर दिया है और एक दो और तीन चेन बना ली और फिर यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये पफ स्टिच आप जितना भी छोटा और बड़ा बनाना चाहे इतना बना सकते हैं। तो छः बार हमने डबल क्रोशे बना लिए। इसके बाद ये जो हमारी तीन चेन थी इसके ऊपर वाली चेन में डाल करके हम इस तरह से ज्वाइंट कर देंगे। और अब हम एक चेन लेकर के धागा यहाँ से भी काट लेंगे और इस धागे की हम पीछे नोट लगा देंगे। तो देखिए हमने पफ स्टिच की नोट भी लगा दी है और अब हम ये इसकी मूछें बनाएंगे। तो इसके लिए हम पहले वाइट धागे में इस तरह से देखिए थोड़ा सा धागा यहाँ पर से लंबा रखेंगे, देखिए इसे। और अब हम यहाँ पर 18 चेन बना लेंगे। देखिए हमने 18 चेन बना ली और इसके बाद अब हम इसको यहाँ पर पहले वाली चेन में जोड़ देंगे। यहाँ पर से जोड़ देंगे इसे। और अब हम यहाँ से धागा काट लेंगे, थोड़ा सा लंबा रख करके काटेंगे इसे भी। और अब हमें ये जो दोनों धागे हमने लंबे रखे हैं तो यहाँ पर हम बीच में पहले इस तरह से कर लेंगे और यहाँ पर सेंटर में इसको बांध देंगे। देखिए इस तरह से ऐसे करके एक बार हम इसकी नोट लगा देंगे। जितना हो सके इतना यहाँ पर पक्का कर लीजिए इसको। फिर हमें इस धागे को काट देना है और रेड से हमें इस फेस के साथ इसको अटैच करना है। तो दो या तीन बार आप इसे नोट लगा करके पक्का कर लीजिए। तो ये हो गया। और अब हम इस वाइट धागे को काट लेंगे और अब हम इसमें रेड धागा लपेटेंगे। देखिए इस रेड धागे से हम फिर से इसके बीच में रखेंगे, यहाँ पर इसके बीच में रख करके फिर से थोड़ा सा लंबा धागा रख करके काट लेंगे। और इसे भी जैसे हमने वाइट से किया था इसी तरह से हम रेड से भी थोड़ा थोड़ा सा इसको लपेट देंगे। और इसी दोनों धागे की हम फिर से पीछे यहाँ पर नोट लगा देंगे। देखिए इस तरह से। और इसे भी नोट लगा करके एक या दो बार नोट लगा करके फेस के साथ हमें इसको भी अटैच करना है। देखिए तो ये नोट हमने लगा दी, फिर बाद में इसको सेट कर लेंगे। और अब हमें इन दोनों धागों के साथ यहाँ पर इसके साथ जोड़ देना है। देखिए पीछे से क्रोशिया डाल करके यहाँ पर इस रेड धागे से हम इसके साथ अटैच कर देंगे। और अगर आपको ऐसा लगे तो यहाँ पर आप दोनों जगह पर तो एक एक स्टिच लगा करके नीडल की मदद से इसके साथ जॉइंट कर सकते हैं, ताकि इधर उधर हम वॉश करेंगे तो भी ये इधर उधर ना हो जाए। इसके लिए आप यहाँ पर कर सकते हैं स्टिच, और ऐसे ही रखना चाहे तो भी रख सकते हैं। देखिए, और अब हमें इसकी नोट यहाँ पर अच्छे से लगा देनी है ताकि ये हमारा खुल ना जाए। इस तरह से हम नोट लगा देंगे। देखिए, और आंखें भी हम सेम इसी तरह से बनाएंगे जैसे हमने पहले उस छोटे सांता क्लॉज में बनाई थी। इसी तरह से नीडल की मदद से ऐसे दो तीन चार और पाँच, पाँच बार धागा घुमाएंगे और इस तरह से निकाल देंगे। तो देखिए इसी तरह से इसकी आंखें बहुत इजीली बन जाती है। अब दूसरी यहाँ पर धागा निकाल करके दूसरी इस तरफ बना लेंगे। तो देखिए हमारे छोटे और बड़े दोनों फेस बन करके रेडी हो गए हैं। और इस ड्रेस की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो इस ड्रेस को भी बना सकते हैं। और देखिए छोटे दोनों है वो मैंने इस तरह से लगाने के लिए बनाया है। देखिए तो ये ड्रेस बहुत ही खूबसूरत लगेगी और इस क्रिसमस स्पेशल आप ज़रूर बनाना। और इस डोरी को अगर आप ना बनाएं तो भी चलेगा, फेस लगाना चाहते हैं तो आप डोरी ना बनाएं, और अगर ना ही फेस लगाना चाहते हैं तो बीच में ये हमारा प्लेन ना दिखे इसलिए डोरी बना सकते हैं। और इसको और भी डेकोरेट कर सकते हैं आप। मैं जब ड्रेस का वीडियो बनाऊंगी इसमें मैंने ड्रेस के वीडियो में डेकोरेट करना भी बताया है। और देखिए इस फ्लावर में भी हमने मोती लगाया है और ये फ्लावर जो है वो हमारा पूरा बेल की तरह दिखता है। तो ये ड्रेस भी बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वीडियो कैसी लगी वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बाजू में बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.